पहला प्रश्न है, कार्य का मात्रक है, तो कार्य का मात्रक है जूल। क्वेश्चन नंबर दो है, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? प्रकाश वर्ष है दूरी की। क्वेश्चन नंबर तीन है, बल की एसआई यूनिट क्या है? बल की एसआई यूनिट है न्यूटन। क्वेश्चन नंबर चार है, एक खगोलीय इकाई संबंधित है, तो संबंधित है सूर्य एवं पृथ्वी के बीच की दूरी से। क्वेश्चन पाँच है, ल्यूमेन किसका मात्रक है? तो ल्यूमेन है ज्योति फ्लक्स का। क्वेश्चन नंबर छः है, भौतिक मात्रा ज्योति की इकाई क्या है? तो इसकी इकाई है लक्स। क्वेश्चन नंबर सात है, पास्कल इकाई है, तो पास्कल है दाब की। क्वेश्चन नंबर आठ है, कैंडेला मात्रक है, कैंडेला मात्रक है ज्योति फ्लक्स का। क्वेश्चन नंबर नौ है, ऊर्जा की ऐसा इकाई है, ऊर्जा की ऐसा इकाई है जूल। क्वेश्चन नंबर दस है, चुंबकीय क्षेत्र की माप की इकाई क्या है? चुंबकीय क्षेत्र की माप की इकाई है टेस्ला। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, हर्ट्ज क्या मापने की यूनिट है? तो हर्ट्ज है तरंगों की आवृत्ति। क्वेश्चन बारह है, विद्युत मात्रा की इकाई है, विद्युत मात्रा की इकाई है एम्पियर। क्वेश्चन नंबर तेरह है, एसआई पद्धति में लेंस की शक्ति की इकाई क्या है? तो लेंस की शक्ति की इकाई है डायोप्टर। नेक्स्ट, ध्वनि की तीव्रता मापने की इकाई है, ध्वनि की तीव्रता मापी जाती है डेसिबल में। क्वेश्चन पंद्रह है, एम्पियर क्या नापने की इकाई है? तो एम्पियर है करंट। क्वेश्चन सोलह है, यंग प्रत्यास्थता गुणांक का एसआई मात्रक है, तो इसका एसआई मात्रक है न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। क्वेश्चन सत्रह है, तापमान की एसआई इकाई है, तो तापमान की एसआई इकाई है केल्विन। क्वेश्चन नंबर अठारह है, संवेग का एसआई मात्रक है, तो संवेग का एसआई मात्रक है किलोग्राम प्रति सेकंड। क्वेश्चन उन्नीस है, ऊर्जा कैसी राशि है? तो ऊर्जा राशि है अदिश। क्वेश्चन बीस है, संवेग कैसी राशि है? तो संवेग है सदिश राशि। क्वेश्चन इक्कीस है, प्लांक के अचर में किसका आयाम होता है? तो होता है कोणीय गति का। क्वेश्चन बाईस है, रॉकेट किस सिद्धांत पर काम करता है? तो रॉकेट करता है न्यूटन के तृतीय नियम पर। क्वेश्चन तेईस है, बल की परिभाषा आती है, तो आती है न्यूटन के गति के पहले नियम से। क्वेश्चन चौबीस है, न्यूटन के पहले नियम को भी कहते हैं, तो न्यूटन के पहले नियम को कहते हैं जड़त्व का नियम। क्वेश्चन पच्चीस है, वायु क्या है? तो वायु है एक मिश्रण। क्वेश्चन छब्बीस है, शुद्ध तत्व कौन सा है? तो शुद्ध तत्व है सोडियम। क्वेश्चन सत्ताईस है, परमाणु संरचना का मॉडल किसने विकसित किया था? तो किया था बोहर तथा रदरफोर्ड ने। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, परमाणु के नाभिक में कौन कौन से कण होते हैं? परमाणु के नाभिक में होते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन।
अगला क्वेश्चन है, न्यूट्रॉन का पता लगाने वाले वैज्ञानिक का नाम है। न्यूट्रॉन का पता लगाने वाले वैज्ञानिक का नाम है चैडविक। क्वेश्चन नंबर तीस है, प्रोटॉन की खोज किसने की थी? तो प्रोटॉन की खोज की थी गोल्डस्टीन ने। क्वेश्चन इकतीस है, वर्ष अठारह सत्तानवे में इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो ये की थी जे जे थॉम्सन ने। नेक्स्ट है, प्रोटॉन पर आवेश किसके आवेश के बराबर है? तो बराबर है अल्फा कण के। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, वनस्पति शास्त्र का जनक कौन है? तो वनस्पति शास्त्र के जनक हैं लाइनस। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, जीव विज्ञान के जनक कौन है? तो जीव विज्ञान के जनक हैं अरस्तु। क्वेश्चन पैंतीस है, फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो फाइकोलॉजी में किया जाता है शैवाल का अध्ययन। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, फूलों के संवर्धन के विज्ञान को क्या कहते हैं? तो कहते हैं फ्लोरिकल्चर। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, पुष्पों का अध्ययन कहलाता है। तो पुष्पों का अध्ययन कहलाता है एंथोलॉजी। क्वेश्चन अड़तीस है, फलों का अध्ययन कहलाता है। तो फलों का अध्ययन कहलाता है पोमोलॉजी। क्वेश्चन उनतालीस है, वृक्ष संवर्धन किसका अध्ययन है? तो वृक्ष संवर्धन है फसल उगाने की कला। क्वेश्चन चालीस है, कोशिका के वैज्ञानिक अध्ययन को कहा जाता है। तो कहा जाता है cytology. Next, foot and mouth रोग किसके कारण उत्पन्न होती है? तो होती है विषाणु के कारण। अगला क्वेश्चन है, खसरा किसके कारण होता है? तो खसरा होता है विषाणु के कारण। क्वेश्चन तैंतालीस है, इबोला क्या है? तो इबोला है एक वायरस। क्वेश्चन चवालीस है, एचआईवी द्वारा होने वाला रोग है। एचआईवी द्वारा होने वाला रोग है एड्स। अगला क्वेश्चन है, मृदा में धान की पैदावार बढ़ाने वाला मुक्त जीवी जीवाणु कौन सा है? तो जीवाणु है एनाबीना। क्वेश्चन छियालीस है, दही जमाने में किस सूक्ष्म जीव का प्रयोग किया जाता है? तो किया जाता है लैक्टोबैसिलस का। क्वेश्चन सैंतालीस है, कौन सा सहजीवी नाइट्रोजन यौगिकीकरण जीवाणु है? तो यह राइजोबियम। अगला क्वेश्चन है, चाय की पत्तियों के क्यूरिंग में किसका उपयोग होता है? तो होता है जीवाणु का। नेक्स्ट, सोनार प्रयोग में लाया जाता है। तो सोनार लाया जाता है नौसंचालकों द्वारा। क्वेश्चन पचास है, ध्वनि की तीव्रता को मापने वाला यंत्र है। तो यंत्र है ऑडियोमीटर। अगला क्वेश्चन है, पायरोमीटर प्रयोग किया जाता है। तो प्रयोग किया जाता है उच्च ताप के मापन में। क्वेश्चन बावन है, मैनोमीटर के द्वारा क्या ज्ञात किया जाता है? तो किया जाता है गैसों के दाब की माप। क्वेश्चन तिरपन है, दूध का अपेक्षित घनत्व ज्ञात किया जा सकता है। तो किया जा सकता है लैक्टोमीटर द्वारा। नेक्स्ट है, रक्तदाब मापने का यंत्र है तो रक्तदाब मापा जाता है स्पिग्नोमैनोमीटर के द्वारा। क्वेश्चन पचपन है, वायु की आर्द्रता मापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है तो लाया जाता है हाइग्रोमीटर। क्वेश्चन छप्पन है, झूठ का पता लगाने वाला यंत्र है तो झूठ का पता लगाया जाता है पॉलीग्राफ से। अगला क्वेश्चन है, सिस्मोग्राफ रिकॉर्ड करता है तो सिस्मोग्राफ करता है भूचाल। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है, रिक्टर मैपाना रिएक्टर पैमाना मापने के लिए प्रयोग होता है तो होता है भूकंपीय लहरों का आयाम। नेक्स्ट सोनार हम उपयोग करते हैं तो सोनार का यूज़ करते हैं पराश्रव्य तरंगों के मापने के लिए। नेक्स्ट ताप का वह पैमाना जिसमें ऋणात्मक मान नहीं होता है तो नहीं होता है केल्विन। क्वेश्चन इकसठ है, साधारणतः बैरोमीटर में प्रयोग होता है तो होता है पारे का। क्वेश्चन बासठ है, वायुमंडलीय दाब को मापने में उपयोग किया जाता है, वायुमंडलीय दाब मापा जाता है बैरोमीटर के द्वारा। नेक्स्ट है, सोलर रेडिएशन को मापने का यंत्र है तो यंत्र है पायरिलोमीटर। क्वेश्चन चौंसठ है, एनीमोमीटर का प्रयोग क्या मापने में किया जाता है तो किया जाता है वायु की गति। क्वेश्चन पैंसठ है, परमाणु नाभिक के अवयव हैं तो यह है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। अगला क्वेश्चन है, एक परमाणु के केंद्र का धनावेशित हिस्सा कहलाता है तो यह कहलाता है नाभिक। क्वेश्चन सड़सठ है, जल का वाष्प में परिवर्तन कहलाता है तो कहलाता है भौतिक परिवर्तन। क्वेश्चन अड़सठ है, एक ठोस के सीधे गैस में परिवर्तन को कहते हैं तो कहते हैं ऊर्ध्वपातन या सब्लिमेशन। अगला क्वेश्चन है, हीलियम के नाभिक में होते हैं तो हीलियम के नाभिक में होते हैं दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन। क्वेश्चन सत्रह है, रेत, हीरा, संगमरमर तथा शक्कर में से मूल तत्व है तो यह हीरा। क्वेश्चन इकहत्तर है, सोना, लोहा, प्लेटिनम तथा टंगस्टन में कठोरतम धातु है तो कठोरतम है टंगस्टन। अगला क्वेश्चन है, चूना पत्थर का रासायनिक नाम है, चूना पत्थर का रासायनिक नाम है कैल्शियम कार्बोनेट। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, स्टील, पीतल, ब्रॉन्ज तथा तांबे में से मिश्र धातु नहीं है तो नहीं है तांबा। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, स्टील की कठोरता प्रदान करने के लिए बढ़ाई जाती है तो बढ़ाई जाती है कार्बन की मात्रा। अगला क्वेश्चन है, शुष्क बर्फ कहते हैं तो शुष्क बर्फ कहते हैं ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को। क्वेश्चन छिहत्तर है, जल के लिए पीएच मान होता है तो जल का पीएच मान होता है लगभग सात। क्वेश्चन सतहत्तर है, वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनाने में प्रयुक्त गैस है तो गैस है हाइड्रोजन। अगला क्वेश्चन है, हेलोजनों में सबसे अधिक अभिक्रियाशील है तो यह फ्लोरीन। नेक्स्ट, छपाई में प्रयोग की जाने वाली स्याही प्राप्त होती है तो प्राप्त होती है मीथेन अपघटन से। क्वेश्चन अस्सी है, अंगूर में प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला ऑर्गेनिक अम्ल है तो यह टार्टेरिक अम्ल।
अगला क्वेश्चन है, जंतु विज्ञान जूलॉजी अध्ययन करता है, तो अध्ययन करता है जीवित व मृत जानवरों दोनों का। क्वेश्चन बयासी है, फूलों के अध्ययन को कहते हैं, तो फूलों के अध्ययन को कहते हैं एंथोलॉजी। क्वेश्चन तिरासी है, कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को कहते हैं, तो कहते हैं एंटोमोलॉजी। नेक्स्ट, जीव विज्ञान इवोल्यूशन को सर्वप्रथम समझाया था, तो समझाया था लेमार्क ने। क्वेश्चन पिचासी है, पुस्तक दी ओरिजिन ऑफ स्पीसीज लिखी गई है, तो लिखी गई है डार्विन द्वारा। क्वेश्चन छियासी है, आधुनिक मनुष्य के हाल का पूर्वज है, तो यह क्रोमैग्नॉन मानुस। अगला क्वेश्चन है, व्हेल प्राणी है, तो व्हेल प्राणी है स्तनपायी वर्ग का। क्वेश्चन नंबर अठासी है, उड़ने वाला स्तनपायी है, तो उड़ने वाला है चमगादड़। क्वेश्चन नंबर नवासी है, सौर ऊर्जा का एटीपी में रूपांतरण होता है, तो होता है क्लोरोप्लास्ट में। नेक्स्ट है, बंदर, चीता, तितली और छिपकली में से लिंग गुणसूत्र नहीं होते हैं, तो नहीं होते हैं छिपकली में। नेक्स्ट, आनुवंशिकता के जनक के रूप में विख्यात वैज्ञानिक है, आनुवंशिकता का जनक कहा जाता है ग्रेगर मेंडल को। नेक्स्ट, डीएनए की खोज की थी, डीएनए की खोज की थी फ्रेडरिक मिशर ने अठारह सौ उनहत्तर में। क्वेश्चन तिरानवे है, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है, तो यह स्टेपिज। नेक्स्ट है, मानव शरीर में सबसे मजबूत मांसपेशी होती है, तो होती है जबड़े में। नेक्स्ट है, यौगिक का समूह जिसे सहायक आहार कारक कहा जाता है, तो कहा जाता है विटामिन को। और लास्ट है, जिसको जो आपको देना है विटामिन सी का सबसे उत्तम स्रोत है।